हेलो फ्रेंड्स, मैं bibha. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सोया चिली की रेसिपी। इसके लिए मैंने एक बाउल सोया लिया है, बड़े वाले चंक्स लिए हैं, Soya Chunks. इधर मसाला, काश्मीरी मिर्च, और इसमें से सिर्फ मैं काश्मीरी मिर्च यूज करूँगी। और यहाँ मैदा 2 चम्मच, कॉर्नफ्लोर या कॉर्न स्टार्च जो कहिए, vinegar, tomato ketchup, red chilli sauce और Soya Sauce 2 चम्मच, नमक, Schezwan Chutney, गोल मिर्च पाउडर और तेल। और उसके बाद ये प्याज मैंने लिया है और शिमला मिर्च, धनिया पत्ता कटा हुआ और हरी मिर्ची और लहसुन है। इसमें इसके लिए मैंने पहले से गर्म पानी कर रखा है। इसमें Soya Chunks को डाल रही हूँ आधे घंटे के लिए, ताकि ये सॉफ्ट और मुलायम हो जाए। Soya Chunks सॉफ्ट हो चुका है। अब मैं इसे ठंडे पानी में डाल दे रही हूँ। आप थोड़ा ध्यान रखें क्योंकि ये पानी गर्म पानी से हम ठंडे पानी में डाले हैं थोड़ा, ताकि निचोड़ने में आपका हाथ ना जले। इस तरह से निचोड़ निचोड़ कर निकाल लें। बड़ा सा मिक्सिंग बाउल लिया है जिसमें मैं ये 2 चम्मच मैदा मिक्स करूँगी, कॉर्न स्टार्च, ये रेड काश्मीरी मिर्च, गोल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच Soya Sauce, Schezwan Chutney, थोड़ा सा नमक।
अब इन सारों चीज़ों को मिक्स कर लें अच्छे से, ताकि सोया के ऊपर इसका कोट चढ़ जाए। अगर ये सोया के ऊपर नहीं चढ़ रहा हो तो थोड़ा सा पानी आप मिक्स कर सकते हैं, 1 चम्मच। मैंने पहले से तेल गरम कर रखा है, इसमें एक Soya Chunks डाल के देख रही हूँ। तेल रेडी है, ठीक है। मैं इसमें डाल रही हूँ। इसे धीमा आंच पर फ्राई करें। इसे इस तरह से चलाते रहें ताकि एक दूसरे से चिपके नहीं, नहीं तो ये चिपक जाता है। ये ब्राउन ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसे निकाल रही हूँ। इसी तरह से मैं बचे हुए Soya Chunks भी छान ले रही हूँ। अब मैंने पैन लिया है, उसमें मैं 2 चम्मच तेल डाल रही हूँ। थोड़ा ही तेल डालना है। एक पत्ता Tez patta डाल रही हूँ, 2 इलायची, छोटी इलायची डाल रही हूँ। अब मैं इसमें लहसुन डाल रही हूँ, कटा हुआ लहसुन जो कि पहले से काट रखा था। हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। ये प्याज, चाइनीज़ डिश हमेशा हाई फ्लेम पर ही बनता है, लो फ्लेम पर नहीं, क्योंकि वो तो आधी कच्ची और आधी पकी रहती है।
ये थोड़ा सा हल्का प्याज, बस 2 मिनट प्याज को ये करके उसके बाद मैं इसमें शिमला मिर्च डालूंगी। और ये शिमला मिर्च, इसमें हरी मिर्च दे रही हूँ। ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि इसका कलर, शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि उसके बाद से इसका कलर फिर चेंज हो जाता है। अब मैं इसमें red chilli sauce, dark soya sauce, tomato ketchup, इसे इस तरह से चलाते रहिए। नमक अपने हिसाब से डालें क्योंकि सारे सॉस में नमक होते हैं। कलर के लिए मैं थोड़ा सा इसमें काश्मीरी मिर्च डाल रही हूँ, इससे कलर अच्छा आता है, हमको पसंद है इसलिए। ये मैंने कॉर्नफ्लोर बचा के रखा था जो कि अब मैं ग्रेवी में डालूंगी।
अब मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर रही हूँ और ये vinegar, इसे थोड़ा पका लूँगी। उसके बाद इसमें डालूँगी Soya Chunks तला हुआ, क्योंकि पहले नहीं डाल रही हूँ इसलिए कि वो सॉफ्ट हो जाएगा इसमें, वो थोड़ा क्रिस्पी ही रहता है तो अच्छा लगता है। अब मैं इसमें सोया फ्राई किया हुआ Soya Chunks डाल रही हूँ और इसे इस तरह से ये तैयार हो चुका है। इसे मैं अब सर्व करूँगी, सर्विंग बाउल प्लेट में निकालूंगी सर्व के लिए, फिर आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ठीक है, इसे सर्विंग प्लेट में निकाल रही हूँ। धनिया पत्ता से गार्निश कर रही हूँ। इस लॉकडाउन में मेरे पास हरा प्याज नहीं था, जिस वजह से मैं धनिया पत्ता से ही गार्निश कर रही हूँ। मैं इसमें डाली भी नहीं हूँ ग्रीन प्याज। आपके पास अगर हो तो आप ग्रीन प्याज डाल सकते हैं, गार्निश भी कर सकते हैं और इसमें यूज़ भी कर सकते हैं ग्रेवी में। लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है सोया चिली। हमें उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। अगर आपको पसंद आए ये वीडियो तो आप इसे लाइक और शेयर अपने फैमिली में, अपने फ्रेंड्स में ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.